कुछ दिन पहले ही अधिकारी कर्मचारियों को अवैध धंधों पर जीरो टॉलरेंस बरतने के निर्देश देने वाले पुलिस आयुक्त ने पारडी थाने के डीबी दल का तत्काल प्रभाव से मुख्यालय में तबादला कर दिया है। पता चलता है कि अवैध धंधों से उगाही की लिस्ट हाथ में लगने से यह कार्रवाई की गई है। इस कार्रवाई से थाने के डीबी दल में हड़कंप मचा हुआ है।
पारडी पुलिस स्टेशन के डिटेक्शन ब्रांच के विषय में कुछ गोपनीय माहिती हमारे पास प्राप्त हुई थी और उसके उसके तहत प्राथमिक चौकसी के दरमियान कुछ हमारे कर्मचारी का अवैध कृत्य करने वाले लोगों के साथ कुछ साठगांठ और कुछ आर्थिक व्यवहार सामने आया था। उसको ध्यान में रखते हुए एक पूरे जो जो लोग इसमें शामिल थे, जिसके नाम सामने आए थे, उनको हेडक्वार्टर को संलग्न किया गया है और इसमें विस्तृत प्राथमिक चौकसी आदेशित की गई है। कुछ एक चिट्ठी हमारे पास आया था जिसमें कुछ कर्मचारियों के द्वारा कुछ अवैध धंधे करने वालों के साथ आर्थिक साठगांठ का उल्लेख किया गया था। उसको ध्यान में रख के हमने चौकसी आदेशित की थी और जो अहवाल प्राप्त हुआ उसमें जिन कर्मचारियों इसमें प्राथमिक दृष्टि से लिप्त पाए गए उनको फिलहाल हेडक्वार्टर को अटैच किया गया है और डिटेल विस्तृत प्राथमिक चौकसी इसमें आदेशित की। शहर में किसी भी थाने या किसी भी कर्मचारी के द्वारा इस प्रकार की गैर कृत्य या अप्रामाणिक कार्रवाई अगर होगी तो उनके ऊपर कड़क कार्रवाई की जाएगी। परंतु मैं ये बताना चाहूँगा कि nagpur शहर पुलिस दल के निन्यानवे पॉइंट नौ नौ प्रतिशत कर्मचारी और अधिकारी बहुत ईमानदारी और पारदर्शक और मेहनत से काम कर रहे हैं। थोड़े बहुत जो ब्लैक शीप्स होंगे जो कि समाज के हर घटक में होते हैं, वो उनको उनको निकाला जाएगा और उनके ऊपर बहुत ही डिटरेंट डिपार्टमेंटल एक्शन ली जाएगी।